नमस्कार, मैं कोमल स्वागत करती हूं आपका punjabkesari.com में। अब वक्त हो गया है सुबह की 5 बड़ी खबरों का। किसान आंदोलन पर आईएसआई की बुरी नजर, हिंसा फैलाने की साजिश, खुफिया एजेंसियों का अलर्ट, कई मेट्रो स्टेशन बंद। आज यानी 26 जून को होने वाले किसानों के प्रदर्शन में जहर घोलने की पाकिस्तानी आईएसआई ने बड़ी साजिश रची है। दिल्ली में किसानों के प्रदर्शन के दौरान लोगों को भड़काने और हिंसा फैलाने के लिए आईएसआई ने बड़ी साजिश रची है और अपने नुमाइंदों को भी तैयार कर रखा है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार खुफिया एजेंसियों ने शुक्रवार देर शाम में दिल्ली पुलिस और अन्य एजेंसियों को अलर्ट कर दिया कि पाकिस्तान स्थित आईएसआई के नुमाइंदे प्रस्तावित किसानों के विरोध प्रदर्शन को नुकसान पहुंचा सकते हैं और सुरक्षा बलों को भड़काने की साजिश में हैं। कृषि कानून, देश भर में किसानों का प्रदर्शन आज, चंडीगढ़ कूच करेंगे 32 संगठन, प्रशासन सतर्क, 13 रास्ते सील। किसान शनिवार को देश भर में कृषि बचाओ लोकतंत्र बचाओ दिवस मनाएंगे। अपने निर्धारित कार्यक्रम के तहत किसान देश के सभी राज्यों के राजभवन पर धरना प्रदर्शन करेंगे। साथ ही राज्यपाल के माध्यम से राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन भी सौंपेंगे। कुंडली सीमा समेत अन्य धरना स्थलों से 32 किसान संगठन चंडीगढ़ राजभवन पहुंचेंगे और वहां हरियाणा पंजाब के किसान अलग अलग ज्ञापन देंगे। कृषि कानून रद्द कराने की मांग के लिए पिछले 7 महीने से किसान आंदोलन कर रहे हैं। किसान शनिवार को कृषि बचाओ लोकतंत्र बचाओ दिवस मनाएंगे। संयुक्त किसान मोर्चा ने शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन करने की बात कही है। पीएम मोदी आज करेंगे रामनगरी के विकास की वर्चुअल समीक्षा, सीएम योगी भी होंगे शामिल। अयोध्या के ग्लोबल विकास के विजन डॉक्यूमेंट समेत अब तक के हुए विकास कार्यों के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज समीक्षा कर सकते हैं। इसी के मद्देनजर अब तक की प्रगति के लिए शासन के अधिकारियों ने जिला प्रशासन व संबंधित विभागों को तैयारी पूरी करने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री योगी भी इसमें शामिल होंगे। राम मंदिर के लिए जमीन की खरीद में घोटाले के आरोपों के बीच पीएम नरेंद्र मोदी के साथ सीएम योगी भी वर्चुअल समीक्षा बैठक में पर्यटकों को धार्मिकता के साथ आधुनिकता व प्रदूषण मुक्त नई अयोध्या पर डीएम से लेकर नगर निगम प्राधिकरण और लखनऊ की आवास विकास समेत पर्यटन के अधिकारियों से जानकारी लेंगे और विकास योजनाओं पर चर्चा करेंगे। दिल्ली का मौसम आज फिर हल्की बारिश के आसार, तेज हवाओं से मिल सकती है राहत। राजधानी में शुक्रवार को पारा एक बार फिर 40 को पार कर गया और गर्मी से लोगों का बुरा हाल रहा। शाम 6 बजे करीब एकाएक मौसम ने करवट ली और तेज हवाओं से लोगों को राहत मिली। अगले 24 घंटे में भी तेज हवा चलने के साथ साथ हल्की बारिश होने से गर्मी से राहत मिलने के आसार है। प्रादेशिक मौसम विभाग के मुताबिक शुक्रवार को राजधानी में अधिकतम तापमान सामान्य से 3 डिग्री 40.1 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान सामान्य से 3 कम 25.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। पिछले 24 घंटों में हवा में नमी का अधिकतम स्तर 77% और न्यूनतम 33% रहा। दिल्ली के विभिन्न इलाकों में भी पारा 40 के पार दर्ज किया गया है।
दिल्ली में किसान आंदोलन का असर, आज 4 घंटे के लिए बंद रहेंगे येलो लाइन के 3 मेट्रो स्टेशन। किसान आंदोलन के 7 महीने पूरे होने पर अपनी मांगों के समर्थन में किसानों का एक प्रतिनिधि मंडल शनिवार को उपराज्यपाल को ज्ञापन सौंपेगा। सुबह के वक्त किसान दिल्ली के अलग अलग हिस्सों से पहुंचेंगे। इस दौरान लोगों की भीड़ और सुरक्षा के लिहाज से दिल्ली मेट्रो के 3 स्टेशन सुबह 10 से दोपहर 2 बजे तक बंद रहेंगे। दिल्ली पुलिस की ओर से सुरक्षा के लिए जारी निर्देशों के तहत दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने येलो लाइन पर विश्वविद्यालय, सिविल लाइन और विधानसभा मेट्रो स्टेशन के गेट 4 घंटे के लिए बंद रखने की हिदायत दी है। इस वीडियो में इतना ही। मैं कोमल, Punjab Kesari Delhi से। अगर आपको हमारी ये खबर जानकारीपूर्ण लगे तो हमारे Facebook पेज punjabkesari.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।